हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे से होंगे। एक स्टॉक बता रहा हूँ जो एकदम 52 वीक लो के आसपास में मिल रहा है और कल के ट्रेडिंग सेशन पे एक बहुत बहुत ही अच्छा कैंडलस्टिक पैटर्न बना है, जिसको मैं आपके साथ में टेक्निकली शेयर भी करना चाहूँगा। अगर इस कैंडल के ऊपर पे ट्रेडिंग होती है अगले एक से दो दिनों में तो यहाँ से एक बड़ी मोमेंटम आ सकती है, बिकॉज़ ये स्टॉक ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा करेक्ट हो चुका है इस साल। मैं आपको स्टॉक का नाम दिखा देता हूँ। स्टॉक है none other than Rossari Biotech Limited और ये टेक्सटाइल के स्पेशलिटी केमिकल्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिसमें से तीन इनके मेन प्रोडक्ट्स हैं, होम, पर्सनल केयर और performance chemical, textile speciality chemicals और एनिमल हेल्थ एंड न्यूट्रिशन ये कंपनी बनाती है। बहुत ही तगड़ी कंपनी है, ऐसी कोई न्यूज़ भी नहीं है जिसके वजह से ये स्टॉक गिरा। सिर्फ इनका क्वार्टरली जो रिजल्ट आया था वो थोड़ा सा वीक था। टू डिकेड्स इनका एक्सपीरियंस और डाइवर्सिफाई प्रोडक्ट्स लगभग 3500 के आसपास में इनके पास में प्रोडक्ट है। ये कंपनी तेरह सौ अस्सी रुपये का इस साल का हाई लगाई है और ये स्टॉक मिल रहा साढ़े छः सौ में। ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के करेक्शन के बाद में एक अच्छे फंडामेंटल वाले स्टॉक को मैं आपके सामने रख रहा हूँ, बट मैं आपको नॉलेज और एजुकेशनल पर्पस पे ही रख रहा हूँ। स्टॉक पे बाई सेल आप अपने हिसाब से या अपने एनालिसिस के साथ में बनिएगा। मैं इसका टेक्निकल चार्ट दिखाऊंगा, वहाँ से आपको समझ में आएगा। इससे पहले हम लोग यहाँ पे थोड़ी सी और फंडामेंटल्स देख लेते हैं। ये कंपनी लगभग डेढ़ सौ करोड़ की सेल्स करती थी 2019 में और ये सेल्स 2020 तक में लगभग 200 करोड़ को पार कर चुकी थी और सितंबर 2022 में इनकी सेल्स थी 240 करोड़ के आसपास में। 240 करोड़ की सेल्स करके 15 करोड़ की प्रॉफिट निकाली और ऑलमोस्ट हर क्वार्टर से प्रॉफिट पे ही जाती है ये कंपनी। सबसे अच्छी बात है कि इनका जो बोरोविंग है वो ऑलमोस्ट ना के बराबर है। तो एक डेट फ्री कंपनी और डिविडेंड देने वाला ये स्टॉक है और इसमें लगभग सभी लोग बने हुए हैं, D I Is, F I Is और पब्लिक की होल्डिंग सिर्फ आठ परसेंट की है, तो पैनिक वाली सिचुएशन नहीं होगी। अभी हम लोग चलेंगे और देखेंगे इसका चार्ट पैटर्न। ये देख लीजिए, ये है इसका चार्ट पैटर्न और इस चार्ट पैटर्न से मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक अब यहाँ से आपको एक अच्छी मोमेंटम दिखा सकता। क्यों दिखा सकता है, इसके पीछे का रीज़न को समझिएगा, तभी इस स्टॉक पे आप पोटेंशियली पैसे बना सकते हैं। देखिए, एक अच्छा डाउनफॉल, और ये तो मैं अभी यहाँ का लगभग दो महीने का डाउनफॉल दिखा रहा हूँ और इस डाउनफॉल के बाद में एक बहुत ही ज़बरदस्त डोजी कैंडल बनी है। इस डोजी कैंडल के ऊपर में अगर ये स्टॉक ट्रेड करता कंटिन्यूसली एक से दो दिन, तो आप इस स्टॉक को इसके mid point, almost mid point पे एसएल लगा के इस स्टॉक को आप वॉच कर सकते हैं। पहला टारगेट इस स्टॉक का जो निकल के आएगा वो ये जोन निकल के आएगा और दूसरा टारगेट से ये जोन निकल के आएगा। इसी तरह से स्टॉक मार्केट पे ट्रेडिंग होती है और अगर आप इस तरीके के टेक्निकल चीज़ों को समझना चाहते हैं तो आप ज़रूर हमारे साथ जुड़िए, हमारा मेंबरशिप एक्सेस कीजिए, जहाँ पे मैंने इस डोजी कैंडल के बारे में बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट बता रखा है। देखिए यहाँ पे और एक कैंडल बनी थी, आप कहेंगे कि इस कैंडल पे क्यों नहीं आई, because यहाँ पे भी एक गिरावट हुई थी, उसके बाद ये कैंडल बनी थी। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस कैंडल के बाद में ये डेली कैंडल स्टिक चार्ट है, ये इस कैंडल के हाई पे स्टॉक ट्रेड ही नहीं किया। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, इसके ऊपर पे ट्रेड ही नहीं किया। ऑलमोस्ट कम से कम एक अच्छा टाइम फ्रेम, लगभग दो से चार घंटे अगर ये स्टॉक इसके ऊपर पे ट्रेड करता तभी ये ट्रेड एक्सिक्यूट होता, अदरवाइज़ ये ट्रेड तो एक्सिक्यूट ही नहीं हुआ। तो इसीलिए ये ना सोचिएगा कि ये डोजी फंक्शन नहीं करती। डोजी के कुछ क्राइटेरियाज होते हैं, उसे फिलफिल फुलफिल करने के बाद ही मार्केट रिएक्ट करता है, because आपके जैसा ट्रेडर हर जगह बैठा हुआ नहीं है। जो एक डिसिप्लिन ट्रेडर है वो अपने रूल्स को फॉलो करके ही मार्केट से पैसे निकालता है, जिसके वजह से वो शांति से पैसे बनाता है। और जो छोटे ट्रेडर हैं जो बिना किसी टेक्निकल एनालिसिस बिना, बिना किसी चार्ट स्ट्रक्चर को देखे, सिर्फ प्राइस को देख के कहीं से स्टॉक की अपडेट देख के बाय सेल करता है, तो उस पर पोटेंशियली वो बन भी नहीं पाता और उस स्टॉक पे पैसे बना भी नहीं पाता। तो हमारे साथ जुड़िए और स्टॉक भी अपडेट किया जाता है जिसमें हाईली पोटेंशियल मोमेंटम होने के चांसेस हैं। तो बगल पे ज्वाइन बटन के बगल पे, सॉरी हमारे चैनल के नेम के बगल पे ज्वाइन बटन मिलेगा, ये सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगा। तो इस स्टॉक पे यही ट्रेड एग्जीक्यूट होगा जब ये स्टॉक इस लेवल के ऊपर ट्रेड करेगा। जो लेवल है, जो कैंडल की आज की हाई थी, आज का जो हाई था इस कैंडल का वो था लगभग सात सौ नब्बे रुपया, सेवन हंड्रेड नाइन्टी के ऊपर पे इस स्टॉक के ऊपर पे, इस कैंडल के ऊपर पे इसे आज ट्रेड होने दीजिएगा। और ट्रेड होने के बाद में एक टाइम फ्रेम देखिएगा कि कितना टाइम ये स्टॉक सात सौ नब्बे के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अगर आज की क्लोजिंग इसके ऊपर पे हुई तो आप इसे डोजी को एक्टिव मानिएगा और कल इस स्टॉक पे पोजिशनली इस स्टॉक पे जो लेवल होगा वो लेवल होगा लगभग लगभग सबसे पहला टारगेट जो इस स्टॉक का निकल के आएगा 820 का और दूसरा टारगेट निकल के आएगा 900 का। नीचे की तरफ अगर हम लोग देखेंगे तो नीचे की तरफ में तो कहीं पे भी आपको सस्टेनेबल सपोर्ट नहीं दिख रहा, आ, इसलिए क्योंकि ये 52 वीक लो पे चल रहा। तो मैं इसका मिडिल पे सेवन हंड्रेड फिफ्टीन पे इस स्टॉक का स्टॉप लॉस मेंटेन करूँगा। ये बहुत बड़ी कैंडल है, तो एक्चुअली में डोजी का ये ये जो लो होता है वहाँ पे स्टॉप लॉस मेंटेन किया जाता है। तो यहाँ से बहुत बड़ा स्टॉप लॉस होगा, इसीलिए मैं क्या करूँगा, इस स्टॉप लॉस को फिफ्टी पे रखूँगा। जैसे जैसे ये स्टॉक मोमेंटम करता जाएगा मैं स्टॉक के स्टॉप लॉस को ऊपर की तरफ शिफ्ट करता जाऊँगा। मुझे ऐसा लगता है कि इस स्टॉक पे अब एक मोमेंटम आनी चाहिए जो इस स्टॉक को आठ सौ सॉरी आठ सौ बीस और आठ सौ पचास और आठ सौ साठ सत्तर तक के वन वे मोमेंटम करना चाहिए। देखिएगा स्टॉक पे स्टॉप लॉस भी हिट होते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान पे रखिए। अगर आ, ये स्टॉक पसंद ना आए तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसी तरह के अपडेट आते ही रहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.